नमस्कार मैं हूँ राउल शर्मा आप देख रहे हैं स्ट्री नाइनियस वागत है आप सभी का आज के इस बड़ी ख़बर में बड़ी ख़बर की शुरुबात सचिन पाइलट से कि सचिन पाइलट क्या सूनिया गांदी को अपना स्कार वागत हैं धरसाल राजस्थान से स्टरा की खबरें निकल कर सामने आने लगी है क्योंकि सचिन पाइलट सीथे तौर पर स्टिज्जिया गांदी से नारास दिखाई दे रहे सचिन पाइलेट को जो जिम्मेदारी कॉंग्रेस पार्टी में चाहिए थी फो जिम्मेदारी शायद अब मिलती नजर नहीं आरे तो मौझजुदت समय की जो हालात है वो ये इशारा कर रही है कि आने वाले समय में बड़ा नुखसान उठाना पढ़ सकता है जी हां कongress party को और कongress party से अगर ये युवा चेहरा भी निकल जाता है तो समझ लिजे कि Congress party पतन की और जाती नजर आगी ये वो Congress party है जो सीधे सीधे तोर पर ये देखा जा रहा है कि प्रिशान किशोर को उन्होंने खुद से दूर कर लिया वो प्रशान किशोर जो चुनावी रणनीती कार हैं, वो प्रशान किशोर जो कॉंगर्स पार्टी के लिए रणनीती बना रहे हैं, तो ये देखा जा रहा है कि कॉंगर्स पार्टी के लिए जो रणनीती बनाई जा रही है, या कॉंगर्स पार्टी के लिए जिस तरह के रण नीती बनाने वारा थे ऐसे में देखा गया कि प्रशान की शोर ने भी अपने कदम पीछे की चेड़े तो यहां पर मौझुदा समय के जो हाला की थीक नहीं चले। कॉंग्रिस पार्टी में जिस तरह से अंतर कला देखने को मिल रही है जिस तरह से आहां पर यहांपर यह माना जा रहा है कि सचिन पाइल पाइलेट अगर सुनिया गांधी को अपना स्तीफा सौपते तो समझ लेजिए राजस्तान में कॉंग्रेस पाटी वैसे ही आदे इस तर पर तूट जाएगी क्योंकि जनता सचिन पाइलेट पर जितना भरुसा करती है उससे बहुत कम भरुसा बोलो अश्यो कहलोत पर जदात जनता के लिए काम किया है दो कम्यूनिटी के बीच में उनकी बहुत अच्छी पकड़ इसके साथ ही राजस्तान की और जो कौम है वो भी सचिन पाइलेट के साथ देखती ही नजर आ रही है तो अश्यो कहलोत से बहतर काम सचिन पाइलेट ने किया है और इसलिए राजस्ता सिisión मेर्फाल की स्थार्व करना चמת data क्रिहां किस्कों कानग्रस को और को सब्सक्राइब सब्सक्राइब ये जो के और उडास के लिए हुगा और किस्का ऐस सब्सक्राइब कर्राइब तो चुनाफकर कि राजस्थान से भी सथ आगावा वह बैखे दक्रास तो कि तब तक ले जा दीजे, नमस्कार।